राम राम। आज की इस वीडियो में हम श्रीमद् भगवद गीता के अध्याय चार GyanKarmaSannyasYogo का श्लोक उनचालीस संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। पहला चरण श्र। श्र का अर्थ होता है श से शंकर जी वाला आधा और र पूरा। श्र, श्र के बाद में है श्रद्धा, आधा द और ध से धनुष पूरा। श्र के साथ आधा द पढ़ेंगे श्रद्ध और ध में आ की मात्रा जोड़ेंगे धा, श्रद्धा। वा के ऊपर चंदा बिंदी है वाल, ल आधा है पहले वाल, श्रद्धा वाल। आप जैसे चांद में बोलते हैं बिल्कुल वैसे ही बोला जाएगा। चांद में भी आपको पता है यही वाला चंदा बिंदी होता है। तो आपको क्या पढ़ना है, श्रद्धा वाल, आधे ल तक पढ़े। फिर ल भ दोनों अक्षर पूरे हैं, दोनों में अ मिक्स करना है। लभति ज्ञान, शब्द पूरा आने के बाद न पे अनुस्वार आधा म ज्ञानम। पहला चरण फिर से श्रद्धावान लभति ज्ञानम। दूसरा चरण त के साथ आधा तत् तत् पर, दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे पर। शब्द पूरा आने के बाद र पे अनुस्वार, शब्द पूरा आने के बाद र के बाद में विसर्ग है तो आपको उसको पढ़ना है ह, तत्परः। स के ऊपर बिंदी, आधा न सई और य में अमिक्स करेंगे संय ते, मात्रा के अंदर जो आधा न है उसको ते के साथ पढ़िए तेन द्र। द्र का अर्थ हुआ द आधा और र पूरा। अब यहाँ पर ई की मात्रा हो गई तो द आधा तो ऐसे ही रहेगा और र पे ई की मात्रा लगते री बन गया, तो क्या बन गया द्री। तेन द्री य, य में अ मिक्स किया, य में अ की मात्रा है तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, तेन्द्रिय। दूसरा चरण फिर से तत्परः संयतेन्द्रियः। पहला और दूसरा चरण साथ में श्रद्धावान लभति ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः। तीसरा चरण देखेंगे अब। ज्ञान शब्द पूरा होने के बाद में न पे अनुस्वार आधा म ज्ञानम, ल पूरे के साथ आधा ब लब, आधा ध वा के साथ लब्ध्वा, परा, प में अ मिक्स करेंगे परा। शब्द पूरा होने के बाद में रा पे अनुस्वार पराम, शा मात्रा के अंदर आधा न शा के साथ पढ़ना शान और त पे ई की मात्रा ती, शांति। तीसरा चरण फिर से ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांति। चौथा चरण देखेंगे मची, म में अ मिक्स करते हुए छोटे ची के साथ बोलना है मची रेणाधि ध भी छोटी मात्रा है, रेणाधि, ग के साथ आधा च गच और छति, गच्छति, छ में आ मिक्स करते हुए ती के साथ बोलना है। चौथा चरण फिर से, मचिरेणाधिगच्छति। तीसरा और चौथा चरण साथ में, ज्ञानम लब्ध्वा परां शांति मचिरेणाधिगच्छति। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। श्रद्धावान लभति ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः ज्ञानं लब्ध्वा परां शांति मचिरेणाधिगच्छति। एक बार फिर से, श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः ज्ञानं लब्ध्वा परां शांति मचिरेणाधिगच्छति। श्लोक का अर्थ देखेंगे। इस वाले श्लोक में भगवान तत्व ज्ञान को प्राप्त करने के लिए कौन पात्र है, मतलब कौन उसके योग्य है, उसके बारे में बताएंगे। क्योंकि पिछले श्लोक में भगवान ने तत्व ज्ञान को इस संसार में, इस मनुष्य लोक में पवित्र करने का सर्वश्रेष्ठ साधन बताया, तो इसीलिए उस ज्ञान को प्राप्त करने वाला पात्र मतलब कौन उसके योग्य है, उसको बताएंगे। श्रद्धावान यानी श्रद्धावान मनुष्य, लभते प्राप्त होता है, ज्ञानम ज्ञान को, द श्रद्धावान मनुष्य ज्ञान को प्राप्त होता है। आगे तत्परः, तत्परः यानी जो तत्पर है, साधन के परायण है। आगे संयतेन्द्रियः यानी संयत धन इंद्रिय, जिसकी इंद्रियां वश में की हुई है, मतलब जो जितेंद्रिय है। तो पहले और दूसरे चरण से क्या अर्थ निकला? जो जितेंद्रिय साधन परायण है वह श्रद्धावान मनुष्य ज्ञान को प्राप्त होता है। ज्ञानम लब्ध्वा, ज्ञानम यहाँ पर तत्व ज्ञान के बारे में है, तो ज्ञान को लब्ध्वा प्राप्त करके पराम शांति, परम शांति मचिरेणाधि, देखो शांति में मचिरेणी का जो आधा मैं है वो शांति के साथ जोड़ दीजिए तो क्या बना? शांतिम। पराम शांतिम, पराम यानी परम, शांतिम यानी शांति। आगे म में जो अ मिक्स किया था उससे बन जाएगा अचिरेणाधिगच्छति। तो क्या शब्द बना?
इससे दो शब्द बने, अचिरेण धन अधिगच्छति। अचिरेण मतलब उसमें फिर समय नहीं लगेगा, तत्काल ही। चिर यानी लंबा समय होता, अचिरेण यानी उसमें समय नहीं लगेगा, तत्काल ही अधिगच्छति वह प्राप्त हो जाता है। तो जैसे ही वो तत्व ज्ञान को प्राप्त करता है वैसे ही परम शांति को तत्काल ही प्राप्त हो जाता है। यहाँ पर वो यदा और तदा वाली बात है कि ऐसा नहीं है कि कुछ ज़्यादा समय, महीने, साल, दिन इस तरह से लगेंगे। जैसे ही तत्व ज्ञान का बोध हुआ वैसे ही परम शांति को वह प्राप्त हो जाएगा। तो पूरे श्लोक का अर्थ क्या निकला कि जो जितेंद्रिय है, साधन परायण है, वह श्रद्धावान मनुष्य तत्व ज्ञान का, तत्व ज्ञान को प्राप्त होता है और ज्ञान को प्राप्त करके वह तत्काल परम शांति को प्राप्त हो जाता है। अब यहाँ पर भगवान ने जो तत्व ज्ञान का बोध कर सकता है उसके लिए तीन कंडीशन दी। श्रद्धा वाला मनुष्य, तत्पर यानी साधन परायण, और जिसने इंद्रियां वश में कर रखी है। हमें कई बार लगता है कि हमारी परमात्मा में श्रद्धा है, तो भगवान ने दो कंडीशन और दे दी, तत्पर भी होना चाहिए और जितेंद्रिय भी होना चाहिए। जितेंद्रिय वो जिसकी इंद्रियां पूर्ण तरह से वश में है, विषयों के पीछे भाग नहीं रही है, और तत्पर है कि जो अपने साधन में साधन में तत्परता पूर्वक लगा हुआ है, ये नहीं आज किया और कल परिस्थिति बदलते ही उसने उस साधन को या तो छोड़ दिया या उसमें ढिलाई ले ली, वो नहीं, वो तत्पर है क्योंकि उसका लक्ष्य केवल परमात्मा की प्राप्ति है। इसीलिए ये दो कंडीशन भी फॉलो होनी चाहिए कि वो तत्परता पूर्वक अपने साधन में लगा हो, एंड सेकंड थिंग कि उसकी इंद्रियां पूर्णतया वश में हो। और श्रद्धा तो अपने आप ही कि जिसकी परमात्मा में, संतों महापुरुषों में, शास्त्रों में, धर्म पर, इन सब पर श्रद्धा हो। तो ये तीन कंडीशन फॉलो होते ही वह तत्व ज्ञान को प्राप्त करने का अधिकारी बन जाता है और तत्व ज्ञान को प्राप्त होते ही वह परम शांति को प्राप्त हो जाता है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।